कहता है G was born in Lahore. अब लाहौर कहाँ है बताओ? 1946 में। आप सिंपल सी बात बताओ, लाहौर कहाँ था 1946 में? इंडिया में था, यानी अनडिवाइडेड, यानी पाकिस्तान पूरा क्या था, इंडिया का ही तो था। तो ये लाहौर में होता है। तो इससे क्या एग्जामिनर बोलना चाहता है, समझ जाओ ये इंडियन ओरिजिन है। क्या समझ जाओ? अब इंडियन ओरिजिन है तो इसके लिए क्या बेसिक कंडीशन 2 बना है? नहीं बना भाई, नहीं बना। इसके लिए सिर्फ क्या है, बेसिक कंडीशन 1 ही है। तो लाहौर में ही वॉज स्टे इन इंग्लैंड, ये कहाँ रहता है? इंग्लैंड में रहता है। 1973 में ही चला गया था भाई इंग्लैंड में और परमानेंट रह रहा है। ये भारत आता है घूमने फिरने के लिए। कब आता है? दो दस दो हजार बाईस, दो दस दो हजार बाईस। अब इसके बाद ये वापस चला जाता है कब? इकतीस तीन दो हजार तेईस। डिटरमाइन हिज residential status, उसका residential status बताना है असेसमेंट ईयर 23-24 के लिए। हालांकि मेरे पास ये पुरानी स्लाइड पड़ी है, आपके एग्जाम में जब भी पूछा जाएगा तो 24-25 का आएगा, क्योंकि income tax का अभी तक बुक आया नहीं है आपका। जैसे ही आएगा तो मैं उसके हिसाब से सारी सारी चीजें कर देंगे। 10 ईयर बन गया है, हाँ। चलो अब बात करते हैं सर, हमें फिर से जब ऐसे डेज दे, एक तो पहले क्वेश्चन कैसा था जब आपको सीधा सीधा डेज दे रहा था 20 दिन 25 दिन, तब तो आसान बन रहा था। जब ऐसा डेज दे तो आपको पूरा डेज लिखना पड़ेगा। जैसे आप लिखोगे अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी और मार्च। भैया ये 10 में आया है तो अप्रैल के महीने में तो था ही नहीं, तो कितने दिन? 0 डेज, ठीक है। मई में था क्या इंडिया में? नहीं था, तो 0 दिन। जून में इंडिया में था क्या? नहीं था, 0 दिन। जुलाई में इंडिया में था? नहीं था, 0 दिन। अगस्त में इंडिया में था? नहीं था भाई, 0 दिन। सितंबर में इंडिया था? नहीं था, 0 दिन। अक्टूबर में इंडिया था? हाँ भाई अक्टूबर में था। कब आया था? 2 अक्टूबर। तो कितने दिन रुका ये? 2 तारीख भी काउंट होगा, तो सिर्फ एक दिन नहीं था, इसका मतलब 30 दिन इंडिया में था वो। कितने दिन था? यानी जिस दिन आ रहा है 2 तारीख जोड़ो भारत में ही था। तो वैसे अक्टूबर का महीना कितने का होता है? 31 का, 29 बन रहा है, एक दिन और इंडिया में ही था, तो वो कितने दिन हो गए? 30 दिन। नवंबर की बात करें भाई इंडिया में ही है, कितने दिन? 30 दिन। दिसंबर में भाई इंडिया में ही है, कितने दिन? 31 दिन। जनवरी में भी इंडिया में, मार्च में गया वो 31 दिन। फरवरी में कितने दिन होगा? क्योंकि चल रहा है 2023 तो 28 होगा। अगर 2024 चलता तो कितने दिन ले लेते आप? 29 दिन ले लेते। मार्च के अंदर भैया 31 दिन। मेरे हिसाब से तो ये कितना टाइम कंप्लीट कर पा रहा है? 30, 30, 31, 31, 28, 31, 181 डेज। लकी है ये एकदम। कितने दिन होने चाहिए थे?
182, जबकि इसका कंप्लीट कितना हुआ 181। अगर ये 2024 के अंदर आता है ऐसा तो फंस जाता ये, क्योंकि फरवरी में कितने दिन हो जाते हैं 29, और ये हो जाता भैया रेजिडेंट। अभी ये नहीं कर पाया। अब बेसिक कंडीशन नंबर 2 क्या लगाएँ इसके ऊपर, लगेगा ही नहीं, तो basic condition number 1 not satisfy, तो ये हो गया एनआर यानी नॉन रेजिडेंट। किसी बच्चे को किसी को दिक्कत इसमें बताइए, किसी स्टूडेंट को इसमें दिक्कत है? किसी स्टूडेंट को इसमें दिक्कत क्वेश्चन में बता दीजिए फटाफट कमेंट में। किसी स्टूडेंट नहीं सर, क्लियर, ओके। चलिए आगे देखते हैं किस टाइप का क्वेश्चन मिलता है। जो होमवर्क में देने वाला होगा वो मैं दे दूँगा। ये तो शायद सेम क्वेश्चन ही कॉपी कर लिया, ये 1936 में चला गया है। अच्छा थोड़ा सा अलग किया इन्होंने इसमें, अब इसको होमवर्क दे देंगे। जी बॉर्न इन इंग्लैंड 1966 में, ये इंग्लैंड में पैदा हुआ भाई 1966 में, ठीक है। लेकिन इसके पिताजी, his father was born in America 1936 में, और इसके पिताजी अमेरिका में, और ये इंग्लैंड में। और जीज ग्रैंडफादर, इसके दादा जो थे वो हो गए फिर से कहाँ, तो इसके दादाजी ने लाहौर में जैसे ही बॉर्न लिया तो जो अब हमारा मिस्टर जी है वो बन गया क्या, इंडियन ओरिजिन, रेजिडेंशियल नहीं, इंडियन ओरिजिन। और इंडियन ओरिजिन में क्या है हमारा, कौन सा कंडीशन पूरी चेक करेंगे, फर्स्ट। आगे कहता है G was resident in India visit for 180 days previous year. बताओ क्या ये रेजिडेंट होगा इंडिया का, तो जवाब तो पता ही चल गया वैसे भैया नहीं होगा, क्योंकि इसको कितना पूरा करना था, 182 डेज पूरा कंप्लीट करना था, तो ये नॉन रेजिडेंट होगा। तो ये तो ऐसा ही हो गया, देख के ही बन गया ये क्वेश्चन। तो ये वाले क्वेश्चन आसान बन जाते हैं थोड़े से एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। <clears throat> कहता है आ सिटीजन इंडिया लेफ्ट, इंडिया छोड़कर चला गया भाई। ये एक सिटीजन था इंडिया का, यानी भाई इंडिया में ही सब कुछ था, इंडिया में रह रहा था, लेकिन इंडिया छोड़कर चला गया। कब चला गया सर? 6/6/2000। अब मुझे बताओ इससे पहले कहाँ था वो? पूरे पूरे इंडिया में। इससे पहले तो हर साल रेजिडेंट बन रहा था ये। He did not come India up to previous year 19-20। बोला इसके बाद इसने 19 और 20 तक भारत में आया ही नहीं। ड्यूरिंग 20 और 21 और 21-22 इस विजिट इंडिया। बोलता है भैया ये 20-21 में आया घूमने के लिए, बोला देखते हैं भारत कैसा है आजकल, और यहाँ पे 145 दिन घूम के गया। फिर इसको और अच्छा लगा तो ये 21-22 में भी आ गया। 21-22 में आया नहीं आया? आया। कितने दिन के लिए आया? 90, और 22-23 में भी आ गया, 22 और 23 के अंदर। भैया अब यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत मुझे, ही कम्स टू इंडिया 22-23 में। अब 22-23 में देखो चालाकी क्या करा, बोला हम ये नहीं बताएंगे कितने दिन आए, दिन बता रहा है। बोल रहा 22-23 में जो आया वो आया हमारा 7/4 को 2022 को, और ये 30/11/2022 तक भारत में रुका। डिटरमाइन residential status 23 और 24 के लिए। तो भैया अब यहाँ पे तो हमें इसमें तो डेज पता है, यहाँ डेज निकालने पड़ेंगे, यानी अप्रैल 30/10 है ना, 30/11, तो अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। कब गया भाई वापस? ये नवंबर में ही चला गया। तो आगे मैं अगर जनवरी, फरवरी और मार्च कर दूं फर्क नहीं पड़ता। तो अप्रैल में कितने दिन रहा? अप्रैल में रहा भाई 24 दिन, मई में 31 दिन, जून में 30 दिन, जुलाई में 31 दिन, अगस्त में 31 दिन, सितंबर में 30 दिन, अक्टूबर में 31 दिन, नवंबर में 30 तारीख को ही चला गया ना ये, हाँ 30 को, दिसंबर में 0, जनवरी में 0, फरवरी में 0, मार्च में 0। तो अगर मैं इसके टोटल डेज काउंट कर लूं इधर तो कितने बनते हैं? 24, 31, 30, 31, 31, 30, यानी अरे ये फिर बच गया, बचना तो नहीं चाहिए इसको। 24, 31, 30, 31, 31, 30 और अक्टूबर में कैसे बचेगा ये? बच जाएगा नहीं। टोटल 238 डेज हो गए। कितने दिन हो गए? तो भैया 238 से तो इसके हिसाब से इसने बेसिक कंडीशन नंबर 1 तो कंप्लीट कर दिया। आप क्या बोलते हैं पिछले 10 सालों में, आप एडिशनल कंडीशन चेक करोगे ना, पिछले 10 सालों में 2 बार रेजिडेंट, तो भैया यहाँ पे तो हो गया आर, लेकिन यहाँ पे आर नहीं हो पाया। तो बेसिक कंडीशन जब 1 ही पूरी नहीं कर पाया तो आपको 2 चेक करने की जरूरत है ही नहीं। तो इसका मतलब ये इसका स्टेटस क्या हो जाएगा सर? इसका स्टेटस हो जाएगा NOR, क्योंकि इस केस में 60 दिन तो चेक ही नहीं होंगे ना। इस केस में कौन से दिन चेक होंगे? पूरे 182 डेज। तो आप हो गए NOR, non ordinary resident. बताइए हर किसी को क्लियर है? चलिए, visit India 182 days preceding year immediately the previous year.
चलिए क्या कहता है क्वेश्चन देखते हैं। कहता है R is a citizen in India, यानी भाई भारत का बंदा है ये। He, he has been carry a professional Dubai, बोलता है दुबई चला गया और वहाँ काम कर रहा है, where he not liable to pay any income tax, और वहाँ टैक्स देने के लिए लाइबल नहीं। और एक चीज ये भी ध्यान रखना, अगर जैसे आप पैसे कमाते हो, मान लेते हैं आप अमेरिका में कमा रहे हो, अगर वहाँ की गवर्नमेंट को आपने टैक्स दे दिया तो आपको इंडिया में टैक्स देने की जरूरत नहीं होती। यही हमारे सभी कंट्री के साथ टाई अप होता है एक तरीके से कि भाई अगर मान लो आप दुबई कमा रहे हो, दुबई में भी टैक्स दे रहे हो, इंडिया कमा रहे हो, इंडिया में भी टैक्स दे रहे हो, तो ड-, डबल टैक्स हो जाएगा एक ही इनकम के ऊपर। वो कहते हैं एक कंट्री के ऊपर होगा तो दे देंगे। क्या कह रहे हो
दुबई में टैक्स, दुबई में टैक्स नहीं देते।
शुरू में? तो यही कह रहे हैं यहाँ पे टैक्स नहीं था तो उसने नहीं दिया, लेकिन अब आ गया है टैक्स धीरे धीरे छोटी छोटी चीजों पे जीएसटी वीएसटी मतलब वैट वगैरह आने लग गया है। पहले नहीं था, अब धीरे धीरे आ गया है टैक्स, क्योंकि उनको भी पता है कि अब भैया टैक्स लगाना पड़ेगा। His taxable Indian income previous year एक बीस, आप इस चीज को इनकम दे रखा है <coughs> बारह लाख रुपए एंड ऑल्सो अर्न पाँच लाख रुपए फ्रॉम आपका exercising professional in the Dubai, यानी टोटल इसकी सत्रह लाख रुपए की इनकम है। तो अभी इनकम पे कितने कैसे टैक्स लगाएँगे ये नहीं सीखा, हम सिर्फ इसका स्टेटस निकाल लेंगे। The professional setup in beside India professional income has been earn दस लाख रुपए इन दुबई। एक और भाई दस लाख रुपए का और इसके इनकम इनकम बताए जा रहे हैं। Determine his residential status during the previous year बाईस तेईस। तो आप एक बात ध्यान रखिए, residential status निकालने के लिए इनकम का इतना ज्यादा जरूरत पड़ता ही नहीं पड़ता, अभी हम थोड़ी देर में बात कर लेंगे, तो उसके पर्पज से है। अभी फिलहाल आपको सिंपल जैसे सिखाया है वो सीखिएगा। तो यहाँ पे कहता है भैया वो इंडिया में आता है एक सौ दस दिन के लिए, visit for India not visit in India. बोलता है अगर एक सौ दस दिन के लिए आए तो क्या ये रेजिडेंट होगा? तो जवाब नो। अगर नहीं विजिट करता तो क्या रेजिडेंट होगा? जवाब नो। लेकिन विजिट इंडिया करता है एक सौ नब्बे दिन के लिए तो जवाब यस। अगर विजिट करता है ये एक सौ बाईस दिन के लिए तो जवाब नो। अगर विजिट करता है तीन सौ दिन के लिए तो जवाब यस। अगर विजिट करता है एक सौ बाईस दिन के लिए, आ, visit in India for preceding year और प्रीवियस ईयर करता है चार सौ दिन तो जवाब, अरे चार सौ दिन कैसे कर जाएगा एक साल में? अब देखो क्वेश्चन बनाने वालों का क्या है। कहता है कि preceding previous immediately the previous year बाईस तेईस में ही वॉज इन इंडिया चार सौ दिन। थोड़ा सा क्वेश्चन गलत हो गया ये, ठीक है, तो तीन सौ पैंसठ कर देते हैं इसको, इससे ज्यादा तो रोक भी नहीं सकते ना, तो जवाब यस, समझे अभी तक। लेकिन अब यहाँ पे देखोगे यार ये इनकम बाहर भी कमा रहा है, इंडिया में भी कमा रहा है, बाहर भी कमा रहा है, कुछ ये पैसे को ना बचाने के चक्कर में लगा हुआ है और नॉन रेजिडेंट होके ये टैक्स बचा रहा है। अब दुबई से इतने सारे पैसे कमा रहा है, इंडिया से भी पैसे कमा रहा है, लेकिन वो बहुत सारा टैक्स बचा रहा है। तो सरकार को हार मान के दो हजार, आ, 2020 में एक अमेंडमेंट लेके आना पड़ा, 20 या 20 से पहले 19 में लेके आना पड़ा था अमेंडमेंट। और अमेंडमेंट क्या लेके आना पड़ा सर? प्रीवियस फोर ईयर है, ओके फोर ईयर है, मैंने देखा नहीं, प्रीवियस ईयर लिखा है यहाँ तो, चलो कोई नहीं, अभी उसके मुद्दे नहीं है। तो जैसे ये इनकम कमा रहा था तो बचा रहा था दुबई और ऐसे, तो गवर्नमेंट ने चेक किया कि यार ऐसे तो बहुत लोग टैक्स के अंदर हेर फेर करेगी, बहुत सारी ऐसी कंट्री है जहां पे टैक्स नहीं लगता तो टैक्स तो देना बनता है। तो गवर्नमेंट हमारा इसका सेक्शन क्या है पता है आपको? Residential status निकालने हैं, सेक्शन वन। अब सरकार को यह नियम बदलना था, जब गवर्नमेंट को यह नियम बदलना था तो अब गवर्नमेंट करे तो करे क्या? जब गवर्नमेंट को यह नियम लगा जरूरत के यार इस नियम को हमें क्या कर देना चाहिए, बदल देना चाहिए, तो सेक्शन जो पहले लिखे होते हैं उसके बीच में गवर्नमेंट लेके आई सेक्शन वन ए। और जब नियम बदला, बोला पहले वाले दो नियम तो वही हैं, basic condition, additional condition residential status निकालने के लिए, लेकिन हम थोड़ा सा नियम में बदलाव कर रहे हैं कि अगर कोई व्यक्ति, अगर कोई व्यक्ति फॉरेन इनकम को छोड़कर, अगर कोई भी व्यक्ति मतलब फॉरेन इनकम को छोड़कर अगर पंद्रह लाख रुपए से ज्यादा पैसा भारत से ही बना रहा है, वो अगर पंद्रह लाख रुपए से ज्यादा पैसे कहां से बना रहा है, भारत से बना रहा है और कहीं टैक्स नहीं देता है इस पे किसी अदर कंट्री पे, तो हम उसको डीम्ड रेजिडेंट मान लेंगे। ये कॉन्सेप्ट निकल के आया, क्या है हमारा? डीम्ड रेजिडेंस मान लेंगे। ये बंद हो गया क्या? तो हम उसको क्या मान लेंगे? डीम्ड रेजिडेंट। यानी अगर आप फॉरेन इनकम हटा दो, यानी सिर्फ इंडिया की इनकम, अगर आप भारत से पंद्रह लाख रुपए की इनकम कमा रहे हो तो आप भारत के अंदर आपका बहुत बड़ा दबदबा है। एक साल की बात कर रहे हैं, पंद्रह लाख नहीं, पंद्रह लाख से ज्यादा की बात कर रहे हैं। अगर कोई पंद्रह लाख कमा रहा है तो बच जाएगा, डीम्ड इनकम में नहीं आएगा। चौदह लाख निन्यानवे हजार कमा रहा है तो बच जाएगा। कितना? पंद्रह लाख एक रुपए भी कमाएगा तो वो क्या हो जाएगा? अब तुम्हारे लिए एक सौ बयासी दिन, तुम्हारे लिए साठ दिन, तुम्हारे लिए सात सौ तीस दिन, तुम्हारे लिए दो बार रेजिडेंस, ये सब खत्म, तुम रेजिडेंट हो, बात मेरी खत्म। तो गवर्नमेंट अमेंडमेंट लेके आई और बोली हमारे रूल को उधर साइड करो, तुमने पंद्रह लाख रुपए कमाया है, अब तुम क्या हो गए हो, रेजिडेंट हो चुके हो और ऑर्डिनरी रेजिडेंट माने जाओगे इसके अंदर। सिंपल सी बात है, क्या मानो जाओगे आप? ऑर्डिनरी रेजिडेंट माने जाओगे। चलिए आइए देखते हैं सर, ऑर्डिनरी रेजिडेंट माने जाओगे। तो अब इस क्वेश्चन को अगर अब जो मैंने बताया, अभी तक तो मैंने पुराने टाइप से बताया था, अगर अब मैं नए टाइप से इस क्वेश्चन को सॉल्व करूं तो आपको दिमाग लगाना पड़ेगा कि भैया पहले इसकी इनकम चेक करो कि कितनी है। जब भी इनकम दिया है यहाँ पे तो कहता है कि भैया सिटीजन है और नॉट पे कहीं टैक्स भी नहीं दे रहा, और बाईस तेईस में दो हजार बाईस और दो हजार तेईस के अंदर इसका इनकम कितना है, बारह लाख। कहां से है? ही टैक्सेबल इंडियन इनकम, भाई ये इंडिया से कमा रहा है।
और इसके साथ साथ 22-23 में ही ऑल्सो अर्न 5 लाख रुपए कहां से, दुबई से। इसी साल ये 5 लाख रुपए कहां से कमा रहा है, दुबई से, ठीक है। तो वैसे तो टोटल 17 लाख हो गया इनकम। अब आगे देखते हैं, आगे क्या कहता है, the profession setup in India for exercising the profession Dubai, the profession setup in India beside, इसके साथ साथ प्रोफेशनल इनकम हैज अर्न 10 लाख रुपए दुबई से, और determine the residential status during previous year 22-23। कहता है profession setup in India, India में the profession setup in India था, beside the professional income he has earn कितने, दुबई से। तो भैया 10 लाख रुपए और दुबई से कमा रहा है, 10 लाख रुपए और। तो आप इसके फॉरेन इनकम कितनी है, ये वाली तो फॉरेन इनकम है, इंडिया से इनकम कितनी है, सिर्फ 12 लाख रुपए है। तो अब इसके ऊपर क्या डीम्ड रेजिडेंट माना जाएगा ये? तो जब नहीं माना जाएगा डीम्ड रेजिडेंट। आप इसको रेजिडेंट प्रूफ करना चाहते हो तो वही पुराने वाले रूल लगाओ, 182 दिन सारी चीजें। अगर यहाँ पे इसकी इनकम बन जाती इंडिया से कितनी, 16 लाख, तब बोलते भैया पुराने इनकम, जैसे ये कह रहा था ना 110 दिन, हटाओ 110 दिन, ये क्या बन जाता, रेजिडेंट बन जाता। यहाँ बोल रहा है इंडिया में रहा ही नहीं, मैंने बोला कोई बात नहीं भाई, इंडिया से 15 लाख से ऊपर कमा लिया तो क्या बन गया ये, रेजिडेंट। तो सभी केस में क्या माना जाता, वो रेजिडेंट माना जाता। लेकिन क्योंकि इसकी इनकम 12 लाख रुपए, तो अब हमें रूल चेक करना पड़ेगा, उसके हिसाब से यहाँ पे नॉन रेजिडेंट है, यहाँ पे भी नॉन रेजिडेंट है, यहाँ पे आपका रेजिडेंट है, यहाँ पे आपका रेजिडेंट है। और कहता है विजिट इंडिया 122 दिन एंड 4 प्रीसीडिंग ईयर 400 दिन, तो भैया यहाँ पे भी नॉन रेजिडेंट माना जाएगा। क्यों सर ऐसा क्यों नॉन रेजिडेंट? क्योंकि ये इंडियन सिटीजन है, carrying a profession in Dubai, और दुबई में ये काम के लिए जा रहा है, एम्प्लॉयमेंट पर्पस यहाँ पे आ चुका है। तो ऐसे सिचुएशन में आपको 182 डेज वाला ही कॉन्सेप्ट अप्लाई करना पड़ेगा। तो ये था इसका क्या आंसर, ये था क्या इसका आंसर। वो पहले 365 नहीं था, यहाँ पे लिखा हुआ है in the 4 preceding year, इसलिए 400 था, ठीक है। चलो सर, अब ये भी इनकम वाली बात आ गई है, इसके अंदर केसेस है, मैं कुछ भारी क्वेश्चंस आपको दे देता हूं। ये सारी इनकम, अ, एक मिनट, ये दूसरा क्वेश्चन तो नहीं है? अच्छा, बच्चे ने यहाँ पे सॉल्यूशन भी डाल दिया। चलो, ये सारे क्वेश्चन जो देख रहे हैं जिसमें अमाउंट है, ये अगली क्लास का एजेंडा अगली क्लास में खत्म होगा भाई। ये हम पहले इस वाले को पढ़ लेते हैं जो अभी लेके आए थे। ये देखिए, अब देखिए इस क्वेश्चन में जो मैंने सारी बातें बताई, जो गवर्नमेंट ने चेंजेस किए हैं, उन सभी बातों को बताते हुए कहता है take a above Illustration 2.11 assume that he was income 9 lakh instead of 12 lakh solution में। तो since the total income other than income foreign source, मतलब टोटल इनकम फॉरेन सोर्स के अलावा R is a citizen does not exceed कितने 15 लाख, और as per section 6 1A relating to the deemed to be resident in India shall not be apply. इसके ऊपर भैया वो वाला रूल तो अप्लाई ही नहीं होगा, डीम्ड वाला। डीम्ड का मतलब होता है तुम मत मानो। कोई आ गया और वो बोलता है कि भाई मैं तो आ, बस 20 दिन ही रुका हूँ इंडिया में, मैंने बोला भाई तुम मानो चाहे मत मानो, इनकम 15 लाख से ऊपर गई ना तुम रेजिडेंट हो, बात खत्म है। अब उसके हिसाब से तुम्हें क्या देना होगा, टैक्स। तो वही ये बता रहा है। और ए पार्ट कहता है सिंस आर, तो ये होमवर्क में डाल देते हैं, ये धीरे धीरे पढ़ के आपको करना पड़ेगा, इसमें ऐसा कोई बहुत बड़ा रोल नहीं है। और सर ये वाला क्वेश्चन कैसे होगा, ये वाला क्वेश्चन तो अलग है, टैक्सेबल इन इंडिया, सिंगापुर से इनकम तो अलग अलग कंट्री से। यानी सर आप अगर मुझे बताओ तो क्या आप कहां गया, यानी एडिशनल कंडीशन जो बता रहे थे रेजिडेंट के लिए, आ जाते हैं पीछे पेज पे, कहां आ जाए, यहां पे। सर रेजिडेंट करने के लिए एक तो ये वाले सारे जो हमारे ताम झाम इतने सारे रूल एंड रेगुलेशन है ये तो है ही है, इसके अलावा आपका एक क्या आ जाता है, डीम्ड रेजिडेंट। और डीम्ड रेजिडेंट में क्या कॉन्सेप्ट अप्लाई करोगे सर, इसके अलावा क्या आ जाता है डीम्ड रेजिडेंट। मैं सोच रहा हूं एक ही जगह आपके नोट्स बन जाएंगे ना, इसके बाद मैं इधर कर देता हूं इसको, इसको साइड करके इधर क्या बन जाएगा आपका डीम्ड रेजिडेंस। याद रखना इसको, डीम्ड रेजिडेंट को, डीम्ड रेजिडेंट। सर ये अभी नई नई बातें हैं, ज्यादा पुरानी बातें नहीं हुई। और ये क्या है सिक्स वन ए। अब सिक्स वन ए क्या होता है सर, सिक्स वन ए होता है हमारा कि रेजिडेंट तो हो गया सिक्स वन ए के अकॉर्डिंग, आ जाइए आगे, सिक्स वन ए के अकॉर्डिंग रेजिडेंट कब होगा, व्हेन, अगर किसी का भी व्हेन आपका इंडियन इनकम, मैं अपनी लैंग्वेज में लिख रहा हूं, इंडियन इनकम, इंडियन इनकम तो समझ ही गए होगे जो भारत से कमाता है, एक्सीड कितने रुपए, 15 लाख। जब किसी का 15 लाख इंडियन इनकम एक्सीड कर जाए तो उसे क्या बोलेंगे हम, डीम्ड रेजिडेंट। इसके अंदर आप क्या ये वाली सारी कंडीशन चेक करोगे, तो जवाब है सर ये सारी कंडीशन चेक नहीं होंगी। समझ में आई बात आपको? चलो कुछ क्वेश्चंस आपको करने के लिए दें क्या, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट तो हमारा हो गया खत्म और सारे क्वेश्चन होमवर्क में भी मिल गए, किताब के सारे क्वेश्चन डाल दिए मैंने इसमें। तो, तो नोटिंग करिए, नोटिंग देखिए साथ के साथ कर ले तो ज़्यादा बढ़िया रहता है वैसे, लेकिन समय की कमी की वजह से हम कई बार नहीं कर पाते हैं।